जैसे बहुत भाजपा में लोग ज्वाइन करता है ना, तो उसका बड़ा दुर्दशा होता है, इसके चलते हमको ममता लगता है कि ममता रहता है कि ऐसा नहीं कि फिर वही दुर्दशा के दौर में आ जाइए। जहाँ जहाँ आप जमीन उमीन लिए हैं उस सब जगह पर कम से कम भाजपा का कार्यालय खुलवा दीजिए, क्योंकि नालंदा के विभिन्न जगहों पर आपने जमीन लिया है। अब विभीषण के रूप में आपकी इतनी सेवा किए, शरीर कहीं आत्मा कहीं भटक रहे थे, इतने दिनों के बाद वेटिंग लिस्ट कंफर्म हो रहा है।
नमस्कार, मैं साकेत कुमार, आप Bihar InShots देख रहे हैं। आरसीपी सिंह ने जैसे ही भाजपा का दामन थामा, हाथ जैसे ही पकड़ा कि अब जदयू के मुख्य प्रवक्ता और एमएलसी नीरज कुमार ने साफ कह दिया है कि यह तो पहले से पता था, शरीर कहीं आत्मा कहीं। लेकिन उन्होंने सवाल भी पूछे हैं आखिरकार इतने लंबे वक्त तक वेटिंग में क्यों रहना पड़ा आरसीपी सिंह को, इतना समय क्यों लगा बीजेपी का दामन थामने में। सबसे पहले देखिए इस वीडियो में क्या कुछ कह रहे हैं jdu mlc Neeraj Kumar.
पूर्व केंद्रीय मंत्री जनता द्वारा चुने हुए नहीं, नीतीश कुमार जी के आशीर्वाद से राज्यसभा में नामांकित, राजनीति में जनता दलियों में रह करके भाजपा की सेवा 2020 में और बगैर पार्टी के सहमति के मंत्री परिषद में शामिल हो गए। हालांकि ऐसा विभाग जिसका कोई औचित्य नहीं था, और इतना बड़ा सेवा करने के बाद भी आरएसएस का बौद्धिक प्रशिक्षण नहीं लिया, गणवेश नहीं धारण किया, उसके बावजूद पिछड़ी जाति होने के कारण इतने लंबे अरसे तक अब वेटिंग लिस्ट में रखे रहे, वो भी जननायक कर्पूरी ठाकुर की धरती पर। क्या गुनाह है? आईएएस थे, पिछड़ी जाति के हैं, अब विभीषण के रूप में आपकी इतनी सेवा किए, शरीर कहीं आत्मा कहीं भटक रहे थे, इतने दिनों के बाद वेटिंग लिस्ट कंफर्म हो रहा है। मैंने ये तो हद है भारतीय जनता पार्टी की कार्यशैली का। भाई इस्तेमाल कर लिया और कुछ दिया भी नहीं। बताइए तो कुछ देता भी भाई, इतने दिनों तक क्या करे थे बेरोजगार, राजनीति वाला आदमी बेरोजगार, नौकरी तो ज्वाइन कर नहीं सकते थे, वीआरएस ले चुके थे। तो बीजेपी ने इतना विलंब क्यों किया, यह भाजपा से हम जानना चाहते हैं। और साथ ही साथ हम यह जानना चाहते हैं कि भविष्य में समायोजन होगा कि फिर इनको कहिएगा कि लाठी लेके जाइए। जैसे बहुत भाजपा में लोग ज्वाइन करता है ना, तो उसका बड़ा दुर्दशा होता है, इसके चलते हमको ममता लगता है कि ममता रहता है कि ऐसा नहीं कि फिर वही दुर्दशा के दौर में आ जाइए। बहुत सारे नहीं बंगाल में देखे हैं, गए आए गए आए, तो ऐसा नहीं कि ये स्थिति बन जाए। इसलिए हमारी शुभकामना है और हमारी उम्मीद है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ मातृ संगठन है, एकदम जा कर के बौद्धिक प्रशिक्षण लेकर के गणवेश धारण करिए, हाफ पैंट टोपी सब पहन कर करके, और भारतीय जनता पार्टी का संगठन का दावा है पन्ना प्रमुख का, तो अपने गांव में और जहां जहां आप जमीन उमीन लिए हैं उस सब जगह पर कम से कम भाजपा का कार्यालय खुलवा दीजिए, क्योंकि नालंदा के विभिन्न जगहों पर आपने जमीन लिया है, तो जहां जमीन लिया वहां तो कभी जीतेंगे नहीं, वहां भाजपा जीतेगी नहीं, वो तो जय नीतीश कुमार जी हैं। तो कम से कम भाजपा का बहुत बहुत कम कार्यकर्ता है, मैंने मैंने समझिए कि दहाई में है, तो दहाई में जब कार्यकर्ता है तो वो लोग भी, वो लोग को अधिकार नहीं है। वो लोग बेचारा इतना दिन पार्टी में सेवा किया है, माल मार लीजिएगा आप, अदानी का भी हिंडनबर्ग का भाजपा है, तो चुनाव उनाव में तो और बहुत तरह का प्रकोप होने वाला है, तो ये सब चीज़ का अकेले इस्तेमाल मत करिएगा, उन लोग को भी हिस्सा देकर कार्यालय बनवा दीजिए।
तो आपने देखा किस तरीके से नीरज कुमार आरसीपी सिंह पर तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं। कह रहे हैं कि नीतीश कुमार की कृपा से ही वह सांसद बने, आईएएस थे, लेकिन जिस तरीके से वो राज्यसभा सांसद बने, खुद मंत्री बने और तमाम चीज़ों को लेकर नीरज कुमार ने आरसीपी सिंह पर हमला बोला है और कहा है कि आखिरकार इतना लंबा वक्त क्यों लग गया आरसीपी सिंह को। पहले जदयू में थे, राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे, उसके बाद जब अब बीजेपी का दामन थामा है, लेकिन इतने लंबे वक्त तक वेटिंग में क्यों रहना पड़ा। साफ तौर से नीरज कुमार जो हैं आरसीपी सिंह पे सवाल खड़े करते हुए नजर आ रहे हैं और बीजेपी के बीजेपी के ऊपर भी हमलावर है, कह रहे हैं बीजेपी का कुछ होने वाला नहीं है। आपने सुना किस तरीके से नीरज कुमार ने आरसीपी सिंह जैसे ही बीजेपी में शामिल होते हैं तमाम चीज़ों को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी। इस तरह की तमाम खबरों के साथ हमारे साथ बने रहें, तब तक के लिए धन्यवाद।